हेलो फ्रेंड तो आपके सामने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चन को सबसे पहले तो पढ़ लेना होता है। बोला है the nth term of an AP eight three minus two is dash मतलब nth टर्म टर्म की बात कर रहा है मतलब ए एन पूछ रहा है, ठीक है? क्या पूछ रहा है? ए एन पूछ रहा है। और इस एपी से आप देखो तो ए आपको मिल जाएगा एट और डी अगर निकालना है तो आप देखेंगे कि थ्री माइनस एट कर लेंगे तो आ जाएगा क्या? माइनस फाइव आ जाएगा। ठीक है? अब फॉर्मूले में अप्लाई कर लीजिए। आपको nth टर्म चाहिए तो A N equal to A plus N minus one into D. Apply कर दीजिए। ए की वैल्यू कितनी है? Eight plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी है? माइनस फाइव। अब यहाँ पे तो एट है। अब देखिए माइनस फाइव का एन के साथ होगा तो माइनस फाइव एन हो गया। और यहाँ पर देखिए माइनस फाइव का माइनस वन के साथ प्लस फाइव हो गया। अब ये देखिए एट और फाइव दोनों प्लस में है तो एट फाइव कितना हो गया? थर्टीन हो गया और ये माइनस फाइव एन। अब ऐसा कहाँ पे देखने को मिल रहा है? Thirteen minus five N C option है। ठीक है तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस है ऐसे सॉल्व करने होंगे, ठीक है।